असल में हर किसी को सारे 84 आसन करने की जरूरत नहीं, हट योग को अपनी मुक्ती का मार्क बनाने वाले समर्पित हट योगी सिर्फ एक आसन का अभ्यास करते। एक सोचने वाले दिमाग के लिए ये समझना मुश्किल है कि कोई इनसान अपना सारा जीवन एक खास तरीके से बैठने की कोशिश में क्यों बताएक। आप उसे जान सकते हैं। इसे आसन सिध्धी कहते हैं। तो ये 84 आसन जो की बुनियादी योग आसन हैं, ये 84 तरीके हैं शरीर को एक मार्ग बनाने के। असल में हर किसी को सारे 84 आसन करने की ज़रूरत नहीं है, केवल एक ही आसन काफी है। आम तोर पर हट योगी, हट योग को अपनी मुक्ती का मार्ग बनाने वाले समर्पित हट योगी सिर्फ एक आसन का अभ्यास करते हैं। बस एक आसन, एक सोचने वाले दिमाग के लिए ये समझना मुश्किल है कि कोई इनसान अपना सारा जीवन एक खास तरीके से बैठने की कोशिश में क्यों बिताएगा। लेकिन अगर आप ठीक से बैठना सीख लेते हैं, अपने शरीर को बस ठीक तरह से रखना सीख लेते हैं, तो इस ब्रहमान में हर वो चीज जिसे जानने की जरूरत है आप उसे जान सकते हैं। से और सेहज हैं, यही आसन सिद्धी है अगर आप इसे हासिल कर लेते हैं तो आपको जो भी जानने की जरूरत है आप उससे अपने भीतर से जान सकते हैं एक इंसान अभी जो है वो वैसा इसी आधार पर बनता है कि उसने क्या जाना या अनुभव किया है किसी इंसान ने क्या जाना या अनुभव किया है सिर्फ उसकी वजह से वो वैसा बन जाता है जैसा वो है आप अभी जो हैं वो अभी तक क्या अपने जीवन के अनुभव और बोध के कारण ही है आगे भी आप उसी के मताबिक बनेंगे जो आप भविश्च में अनुभव करेंगे आप जो भी जानते या अनुभव करते हैं वही आपको वैसा बनाता है जैसे आप आज हैं तो योग की पूरी प्रणाली सिर्फ अनुभव या बोध को बढ़ाने में दिल्चस्पी रखती है तो अगर आप सही तरीके से आसन में बैठते हैं अगर आपका अलाइन्मेंट सही है और अगर ये किसी तरीके से ब्रहमांडी जामिती से मिलता है 84 अलाइन्मेंट से अगर कोई व्यक्ती इन 84 आसनों का अभ्यास करता है यह सर्फ एक आसन में महारत हासिल कर लेता है और उसके माध्यम से बाकी 83 तक पहुँचता है तब वो अब तक स्रिष्टी में हुई हर चीज को जान सकता है क्योंकि उस सब की यादाश्ट आपके शरीर के भीतर मौजूद है हम कह सकते हैं कि एक कोड के रूप में इसे जगाया और सक्रिय किया जा सकता है अगर ये आपसे बाहर के दूसरे आयाम को सपर्ष करती है तो तो आसन शक्तिशाली साधन है योग आसन जुडने के शक्तिशाली साधन है मैं नहीं चाहता कि आप योग के अर्थ को भूले योग का मतलब है जुड़ना जुड़ने का मतलब है कि दो एक हो गए है दो का मतलब इस अस्तित्व में सिर्फ दो ही चीजे हैं आप और बाकी का अस्तित्व है बाकी की चीजों को आप पहचान सकते हैं ये वो या वो के रूप में लेकिन असल में सिर्फ दो ही हैं आप और बाकी का स्थिर्थो क्योंकि आपके भीतर अनुभव के सिर्फ दो ही आयाम है आप नहीं जानते कि इस ब्रह्मान में उपर और नीचे क्या है आप नहीं जानते कि आगे और पीछे क्या है, आप कुछ नहीं जानते ये सब हमने अपनी सुविधा के लिए बना लिया है अनुभव के आधार पर वास्तविक्ता सिर्फ इतनी है कि किसी चीज को बाहर कहते हैं और किसी चीज को भीतर कहते हैं तो अनुभव के ये दो आयाम है, भीतरी और बाहरी. तो योग का मतलब है, इन दोनों को मिला कर एक कर देना, बाहरी और भीतरी, आप और बाकी सब, आप और कोई और, जब आप और कोई और नहीं होता, तब सिर्फ आप और आप होते हैं, तब वो योग है. तो आसन इस तक पहुंचने का शारेरिक जरिया है, ये एक शारेरिक साधन है, इस परम एक रूटता तक पहुंचने के लिए, क्योंकि शरीर के साथ काम करना सबसे आसान होता है. अगर आप अपने मन के साथ कुछ करने की कोशिश करते हैं तो ये कई तरीके से चाले खेलेगा कम से कम शरीर के साथ आप इतना तो जानते हैं कि ये ठीक कर रहा है ये ठीक नहीं कर रहा है ये सहयोग कर रहा है ये सहयोग नहीं कर रहा है जबकि अगर मन पर बहुत ज़्यादा दबाव डालते हैं तो ये आपके साथ हर तरह की चालेंज चलेगा ये आपको हर तरह की चीजों पर यकीन दिला देगा और अगले ही दिन आपको धोखा देदेगा लेकिन शरीर वैसा नहीं होता आप इस पर यकीन कर सकते हैं अगर आप इसके साथ समझदारी से काम करते हैं तो योग आसन निश्चित रूप से परम एक रूपता की संभावना की और ले जाएंगे इस दौरान इन आसनों के अभ्यास से इस से पहले की परम जामिती के साथ ही अलाइनमेंट पैदा हो एक भीतरी अलाइनमेंट पैदा होता है जिस से स्वाभाविक रूप से अच्छी सेहत, प्रसन्नता और आनंद और सबसे बढ़कर संतुलन प्राप्त होगा संतुलन को मौडन सुसाइटीज ने अंदेखा किया है और उन्हें आज इसके लिए भारी कीमत चुकानी पड़ रही है आप चाहे जितने भी होश्यार हो, आप चाहे जितने भी काबिल हो या पड़े लिखे या योग्य हो, अगर आपके पास जरूरी संतुलन नहीं है तो आप सफल नहीं होंगे, अपने जीवन में बहुत आगे तक नहीं जाएंगे तो सफलता चाहने वाले लोगों के लिए सबसे महत्वपून चीज चाहे वो कॉर्पूरेट सेक्टर में काम कर रहे हूं, या वो राजनीती, सेना, या किसी भी क्षेत्र से जुड़े हूं सबसे महत्वपून चीज है, संतुलन अगर आपके पास ऐसा संतुलन है, जो बहारी हालातों से नहीं बिगड़ता सिर्फ तभी आप अपने भीतर की काबिलियत और बुद्धि मत्त का इस्तिमाल कर पाएंगे वरना आपके ज्यादातर शांदार गुण संतुलन की कमी की वज़े से बेकार हो जाएंगे और हट योग का मतलब है संतुलन